जोहार एंड जय हिंद दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मेरे ख्याल से अच्छे होंगे और अच्छे से अपना प्रिपरेशन कर रहे हैं। जैसा कि दोस्तों आप सभी को बताया था कि आज आप लोग का आठ बजे आप लोग का Sociology का महा मैराथन क्लास चलने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों आज आप लोग के लिए, आप लोग की डिमांड पे दोस्तों आप लोग के लिए Sociology दोस्तों महा मैराथन क्लास लेके आए हैं, जो कि दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है और सिलेक्टेड क्वेश्चन जो कि आप लोग को आगामी आने वाले Jharkhand Mahila Supervisor के एग्जामिनेशन में आप लोग को देखने को मिलेगा। और दोस्तों आप सभी को ज्ञात होगा कि आप सभी को बताए थे कि Jharkhand Mahila Supervisor की एग्जामिनेशन आठ सितंबर दो हज़ार चौबीस से होना तय हुआ है, तो निश्चित रूप से आप लोग का होगा, ठीक है। तो जितने भी तैयारी करने वाले कैंडिडेट होंगे आप लोग सीरियस हो जाइए, ठीक है। आप लोगों को मैराथन क्लास आप लोगों को डिमांड पे लेके आ रहे हैं, तो आप लोग का भी फर्ज बनता है कि आ, मेरे साथ साथ आप लोग भी मेहनत कीजिए, ठीक है। एग्जाम आप लोगों को देना है, लेकिन हम मेहनत कर रहे हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि आप लोग का एक सीट का जो सपना है वो पूरा हो सके, ठीक है। इसमें आप लोग भी खरा उतरने का प्रयास कीजिए और आप लोग तैयारी में लग जाइए। और जो भी Johar Exam टीम के द्वारा आप लोग को बतलाया जाएगा वो आप लोग फॉलो कीजिए, ठीक है। हम लोग Science का मैराथन क्लास आप लोग को दे दिए हैं, ठीक है। Gk का मैराथन क्लास दे दिए हैं। अभी तक कुछ वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप लोग का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिए हैं, वहाँ से आप लोग जाके और देख सकते हैं, ठीक है। और अभी तक आप लोग इस चैनल को Johar Exam सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी आप लोग किसी प्रकार का वीडियो आया, फिर Jharkhand Mahila Supervisor के लिए, झारखंड के किसी भी एग्जामिनेशन के लिए आप लोग का अपडेट आए, कोई नोटिस आए, तो सबसे पहले आप लोग Johar Exam में देखने को मिलता है। तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और आप लोग लास्ट तक जुड़े रहिएगा क्योंकि अभी ये थोड़ा वीडियो लंबा चलने वाला है, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए एक आप लोग के लिए कोट्स लेके आए हैं। देखिए, ये ज़िंदगी हंसी है इससे प्यार करो, ये ज़िंदगी हंसी है इससे प्यार करो, अभी है रात तो सुबह का इंतज़ार करो, वो पल भी आएगा जिसकी ख्वाहिश है आपको, रब पर रखो भरोसा, वक्त पर एतबार करो। तो दोस्तों देखिए, अभी ज़िंदगी आप लोग को हंसी की एकदम प्यार से आप लोग को गुजारना है, ठीक है। अभी रात है तो कल सुबह होगा, ठीक है। इसे आप लोग कभी भी जीवन में कुछ भी आ जाए, कोई परिस्थिति आए, तो कभी आप लोग का हार नहीं मानना है, ठीक है। आज रात है तो कल उजाला होगा ही, ठीक है। इसलिए अपने आप पे विश्वास रखना है, अपने गॉड पे भी विश्वास रखना है। आप लोग का अच्छे दिन ज़रूर आएंगे, ठीक है। और अच्छे तरीके से आप लोग को प्रिपरेशन करते रहना है और अपने आप पे विश्वास रखना है कि आप लोग को एक सीट पक्का ज़रूर करना है, ठीक है। ताकि आप लोग जो सपना है, ड्रीम है, अपना माँ बाप का सपना, अपना परिवार का सपना है, वो वो साकार हो सके। क्योंकि आप सभी को पता होगा एक मिडिल क्लास का फैमिली ही वो किसी भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशन की तैयारी करता है। जो रिचेस्ट पर्सन होते हैं वो लोग नहीं करते, क्योंकि वो लोग को नौकरी का ज़रूरत ही नहीं होता, क्योंकि वो लोग नौकरी देते हैं, है ना, और जॉब सृजन करते हैं, इसीलिए चिंता मत कीजिए और अच्छे तरीके से पढ़ते रहिए, ठीक है। और कहा जाता है ना, जीवन में जो भी होता है अच्छे के लिए होता है, इसीलिए आप लोग का यही सोच के आप लोगों को तैयारी करते रहना है, ठीक है। और एक सीट आप लोग पक्का कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज की क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आज के हम लोग क्वेश्चन है फर्स्ट नंबर। फर्स्ट नंबर में देखिए आप लोग को दिया हुआ है, देखिए संपत्ति की अवधारणा के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक सामाजिक संपत्ति का उदाहरण है? व्यक्तिगत कार, सार्वजनिक पार्क, निजी घर, व्यक्तिगत मोबाइल। फिर से आप लोग देखिए, संपत्ति की अवधारणाओं के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक सामाजिक संपत्ति का उदाहरण है? सामाजिक संपत्ति का उदाहरण कौन सा होगा बताइए? क्या व्यक्तिगत कार होगा? क्या किसी का निजी कार होगा? ये तो कभी हो ही नहीं सकता है। सार्वजनिक पार्क, हाँ ये हो सकता है। सार्वजनिक मतलब सभी का जिसमें अधिकार हो, पूरे समाज का अधिकार होगा, वो सामाजिक संपत्ति पर कहलाएगा। निजी ये भी नहीं होगा, व्यक्तिगत मोबाइल ये भी नहीं होगा, इसलिए हम लोग का बी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि सार्वजनिक पार्क। देखिए हम लोग का सेकेंड नंबर प्रश्न है, श्रम विभाजन का प्रमुख लाभ क्या है? देखिए श्रम विभाजन का प्रमुख लाभ क्या है? उत्पादन, उत्पादकता में वृद्धि, बेरोजगारी में वृद्धि, आर्थिक असमानता, उत्पादन की धीमी गति। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्पादकता में वृद्धि। देखिए और श्रम को हम लोग अलग अलग चीज़ों में और डिवाइड करेंगे, उससे क्या होगा, हम लोग का उत्पादन अधिक होगा, ठीक है। इसीलिए ए नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आप लोग का देखिए दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा विनिमय का एक उदाहरण है बताइए? और बार्टर सिस्टम, बैंकिंग ट्रांजैक्शन, उपहार देना, डिजिटल भुगतान। तो विनिमय का एक उदाहरण है ये आप लोग का बार्टर सिस्टम, ठीक है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आप लोग को दिया हुआ है फोर नंबर में, पूर्व औद्योगिक अर्थव्यवस्था की एक विशेषता क्या है? पूर्व औद्योगिक अर्थव्यवस्था की एक विशेषता क्या है? देखिए ऑप्शन में आप लोग को दिया हुआ है मशीनरी का व्यापक प्रयोग, श्रम का विभाजन, कृषि पर निर्भरता, उच्च उत्पादन क्षमता। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कृषि पर निर्भरता, ठीक है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए आप लोगों को दिया हुआ है फाइव नंबर में, औद्योगिक अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषता क्या है बताइए? औद्योगिक अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषता क्या हो सकता है? कृषि उत्पादन का प्रभुत्व, मशीनरी और फैक्ट्रियों का प्रयोग, श्रम शक्ति का अधिकतम उपयोग, सामूहिक खेती। तो औद्योगिक अर्थव्यवस्था का ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, यानी कि मशीनीकरण और फैक्ट्रियों का प्रयोग, ठीक है, ये इसका विशेषता हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है सिक्स नंबर में, औद्योगिकरण का प्रभाव समाज के किस क्षेत्र पर सबसे अधिक पड़ता है? बताइए, औद्योगिकरण का प्रभाव समाज के किस क्षेत्र पर सबसे अधिक पड़ा है? राजनीतिक में, शिक्षा में, परिवार में, उपरोक्त सभी। तो देखिए औद्योगिकरण का प्रभाव सभी क्षेत्रों में पड़ा है, राजनीतिक में भी पड़ा है, शिक्षा क्षेत्र में भी पड़ा है, परिवार में भी और पड़ा है। देखिए कोई भी क्षेत्र में उद्योग लगता है, बड़े बड़े कल कारखाना लगता है, तो क्या होता है उस क्षेत्र में एक प्रकार के बहुत ही और डेवलपमेंट के कार्य होता है। अच्छे अच्छे स्कूल कॉलेजेज खुलने लगते हैं, अच्छे अच्छे स्कूल कॉलेजेज हॉस्पिटल क्यों खोलने लगते हैं, तो वहाँ पे जो बाहर के लोग आते हैं, ठीक है, तो वो रहेंगे कहाँ, पढ़ अपने बाल बच्चों को कहाँ पढ़ाएंगे, अगर बीमार होंगे तो कहाँ जाएंगे। इसीलिए उसी के समुचित व्यवस्था के लिए गवर्नमेंट या फिर जो औद्योगिक रहता है उसके तरफ से ये सब स्कूल कॉलेज की व्यवस्था किया जाता है, है ना। देखिए भी देखिएगा कोई भी क्षेत्र में उद्योग लगता है तो वो आसपास का क्षेत्र विकसित कर जाता है, पहले की अपेक्षा तो एकदम हंड्रेड परसेंट विकसित करता है। इसलिए इसमें राजनीतिक में भी प्रभाव पड़ता है, शिक्षा में भी पड़ता है, परिवार में भी पड़ता है। अगर आप बेरोजगार हैं, आपके आसपास उद्योग लग गया तो उससे क्या आप बेरोजगार रहेंगे, बेरोजगार हैं तो वहाँ पे काम धंधा कीजिएगा तो क्या होगा, वहाँ से आपका पैसा आएगा। काम कीजिएगा तो पैसा आएगा कि नहीं, पैसा आएगा, उससे क्या होगा, आपका भरण पोषण होगा और अच्छे तरीके से परिवार चलेगा, ठीक है। इसीलिए डी नंबर ऑप्शन हम लोग का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है सेवन नंबर। सेवन नंबर में देखिए, राजनीतिक परिवर्तन में औद्योगिकरण का योगदान किस रूप में देखा जा सकता है, बताइए। राजनीतिक परिवर्तन में औद्योगिकरण का योगदान किस रूप में देखा जा सकता है? लोकतंत्र की स्थापना, निरंकुशता का उदय, उपनिवेशवाद का विस्तार, समाजवादी आंदोलन। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि समाजवादी आंदोलन का उदय, ठीक है। राजनीतिक परिवर्तन में औद्योगिकरण का योगदान देखिए समाजवादी आंदोलन का उदय होता है, ठीक है, इसलिए हम लोग का डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, देखिए शिक्षा के क्षेत्र में औद्योगिकरण ने कौन सी मुख्य प्रक्रिया को प्रभावित किया है, बताओ। शिक्षा के क्षेत्र में औद्योगिकरण ने कौन सी मुख्य प्रक्रिया को प्रभावित किया है? धार्मिक शिक्षा को प्रभावित किया है, तकनीक और व्यावसायिक शिक्षा को उदय हुआ है, या फिर पारंपरिक गुरुकुल प्रणाली इसका विकास हुआ, या फिर शिक्षा का निजीकरण हुआ है। तो बताइए शिक्षा के क्षेत्र में औद्योगिकरण का क्या रोल है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, यानी कि तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा को उदय हुआ है, है ना। उद्योग धंधा लगा है तो क्या हुआ है, वहाँ पे अच्छे अच्छे तकनीकी का वहाँ पे विकास हुआ है, व्यावसायिक शिक्षा का उदय हुआ है, है ना। इसलिए हम लोग का बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, नौ नंबर में धार्मिक क्षेत्र में औद्योगिकरण का किस प्रकार से प्रभाव पड़ा है? अब धार्मिक क्षेत्र में बताइए औद्योगिकरण का किस प्रकार से प्रभाव पड़ा है? धर्मनिरपेक्षता का विकास हुआ है, धार्मिक उन्माद का बढ़ना, या फिर धार्मिक संस्थाओं का विनाश हुआ है, या फिर धर्म का आधुनिकीकरण हुआ है। तो बताइए धार्मिक क्षेत्र में औद्योगिकरण का क्या प्रभाव पड़ा है वो आप लोग बताना है। तो धर्मनिरपेक्षता का विकास हुआ है, ठीक है। कोई भी उद्योग धंधा लगता है तो ये आ, किसी एक जाति या व्यक्ति विशेष का वहाँ पे प्रभुत्व नहीं रहता है, वहाँ पे वर्क करता है तो सभी लोग के लोग करते हैं, चाहे किसी भी जाति धर्म को हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, पादरी हो, आ, है ना, ओबीसी हो, एसटी हो, एससी, यानी सभी वर्गों का ध्यान उसमें रखा जाता है, ठीक है, इसलिए धर्मनिरपेक्षता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है दस नंबर में, परिवार के स्वरूप में औद्योगिकरण के क्या परिवर्तन आया है बताइए। और परिवार के स्वरूप में औद्योगिकरण के कारण क्या परिवर्तन आया है? तो देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है संयुक्त परिवार का विस्तार हुआ है, परमाणु परिवार का उदय हुआ है, पारिवारिक संरचना में स्थिरता आई है, बहुपत्नी प्रथा का विकास हुआ है। तो बताइए परिवार के स्वरूप में औद्योगिकरण के कारण क्या परिवर्तन आया है? तो ये परमाणु परिवार का उदय हुआ है, ठीक है। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर में आप लोग को दिया हुआ है स्तर विन्यासी क्षेत्रों में परिवर्तन का क्या प्रमुख कारण है? स्तर विन्यासी क्षेत्रों में परिवर्तन का क्या प्रमुख कारण है? आर्थिक विकास, राजनीतिक स्थिरता, सांस्कृतिक संरक्षण, वैज्ञानिक प्रगति। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आर्थिक विकास हुआ है, ठीक है। स्तर विन्यासी क्षेत्रों में परिवर्तन से क्या हुआ है? आर्थिक इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ है, ठीक है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है देखिए बारह नंबर में, आर्थिक विकास का प्रमुख निर्धारक तत्व कौन सा है? आर्थिक विकास का प्रमुख निर्धारक तत्व कौन सा है? प्राकृतिक संसाधन, शिक्षा का स्तर, तकनीकी प्रगति या फिर उपरोक्त सभी। जिसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, यानी कि उपरोक्त सभी, यानी कि प्राकृतिक संसाधन, शिक्षा का स्तर, तकनीकी प्रगति, आर्थिक विकास का ये सब निर्धारित तत्व है। चलिए नेक्स्ट है तेरह नंबर में, औद्योगिकरण का सामाजिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा है? बताइए औद्योगिकरण का सामाजिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा है? सामाजिक असमानता में कमी आई है, सामाजिक असमानता में वृद्धि हुई है, या फिर सामूहिकता का विकास हुआ है, या फिर शहरीकरण में गिरावट आई है। तो ये तो डी नंबर तो कभी होगा ही नहीं, क्योंकि औद्योगिकरण का सामाजिक जीवन पर शहरीकरण का गिरावट तो आया ही नहीं, बल्कि शहरीकरण का और वृद्धि हुआ है। तो इस प्रश्न के आंसर हम लोग का बी नंबर हो जाएगा कि यानी कि सामाजिक असमानता में वृद्धि हुई है। चलिए नेक्स्ट है पूर्व औद्योगिक समाज में मुख्य रूप से किस प्रकार की अर्थव्यवस्था होती थी? यानी कि पहले जो औद्योगिक समाज था उसमें किस प्रकार की अर्थव्यवस्था की होती थी? कृषि अर्थव्यवस्था थी, व्यापारिक अर्थव्यवस्था थी, मशीनीकृत अर्थव्यवस्था थी या फिर सेवा आधारित भी अर्थव्यवस्था थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा पहले कृषि अर्थव्यवस्था था। ठीक है, ये तो उद्योग धंधा तो ये बाद में आया है, है ना, इसलिए ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट आप लोगों को दिया हुआ है, श्रम विभाजन की प्रक्रिया में कौन सी संस्था महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है? मतलब श्रम विभाजन में कौन सी संस्था जो होती है वह सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है? परिवार, धर्म, बाजार, राज्य। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बाजार, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है सोलह नंबर में, औद्योगिकरण के कारण किस प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था को प्रोत्साहन मिला? बताइए, औद्योगिकरण के कारण किस प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था को प्रोत्साहन मिला है? ऑप्शन में दिया हुआ निरंकुशता, लोकतंत्र, फांसीवाद या फिर समाजवाद। तो इसका जो राइट आप लोग का आंसर हो जाएगा लोकतंत्र, जो कि बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा लोकतंत्र। चलिए नेक्स्ट है, औद्योगिक अर्थव्यवस्था में उत्पादन का प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? लाभ अर्जन करना, समाज की सेवा करना, पारिवारिक समर्थन या फिर धार्मिक उद्देश्यों की पूर्ति। तो औद्योगिक अर्थव्यवस्था में उत्पादन का प्रमुख लक्ष्य होता है लाभ अर्जन करना। आदमी कोई भी उद्योग कारखाना क्यों लगाता है? क्या लॉस करने के लिए या फिर समाज सेवा करने के लिए या फिर पारिवारिक समर्थन के लिए या फिर धार्मिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए? तो ये सब के लिए नहीं, बल्कि वहाँ से कैसे प्रॉफिट हो, है ना, यानी कि लाभ कमाने के लिए अर्जन मतलब वही होता है प्राप्त करना। ठीक है, लाभ प्राप्त करना यानी कि लाभ अर्जन, इसीलिए ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है अठारह नंबर में, पूर्व औद्योगिक समाज में वस्त्र निर्माण का तरीका कैसा था? पहले के औद्योगिक समाज में वस्त्र कैसे बनता था, वह तरीका कैसा था? हस्त निर्मित था, मशीनीकृत था, अर्ध स्वचालित था, आयातित था। तो ये हस्त निर्मित था। पहले क्या कपड़ा जो बनता था ये क्या मशीन से बनता था शुरुआत में? नहीं, यह हाथ से ही बुनाई किया जाता था, है ना, इसीलिए ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है उन्नीस नंबर में, औद्योगिक क्रांति ने किस प्रकार के समाज का निर्माण किया? औद्योगिक क्रांति से समाज में किस प्रकार का निर्माण हुआ है? कृषि आधारित समाज का निर्माण हुआ है, उद्योग आधारित समाज का निर्माण हुआ है, व्यापार आधारित समाज का निर्माण हुआ है या फिर सेवा आधारित समाज का निर्माण हुआ है। तो ये उद्योग आधारित समाज का निर्माण हुआ है, इसीलिए बी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, देखिए बीस नंबर में, आर्थिक विकास के परिणाम स्वरूप समाज में कौन सी प्रवृत्ति बढ़ी है? शहरीकरण, ग्रामीणकरण, जनसंख्या स्थिरता, औद्योगिकरण में कमी। तो आर्थिक विकास के परिणाम स्वरूप समाज में जो ये हुआ है, ये शहरीकरण बढ़ा है। ठीक है, जिस क्षेत्र में देखिएगा आर्थिक विकास हुआ, इकोनॉमिक और डेवलपमेंट हुआ है, उस जगह देखिएगा वहाँ शहरीकरण आ गया है, है ना। चलिए नेक्स्ट है इक्कीस नंबर में, किस प्रकार के विनिमय एक नकदी रहित समाज में देखा जा सकता है? डिजिटल विनिमय, बार्टर सिस्टम, बैंक नोट्स का विनिमय और या फिर चेक प्रणाली। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डिजिटल विनिमय, यानी कि ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, औद्योगिकरण के कारण शैक्षिक संस्थाओं में किस प्रकार का परिवर्तन आया है? बताइए, औद्योगिकरण के कारण शैक्षिक जो संस्थाओं में है उसमें किस तरह का बदलाव आया, परिवर्तन आया, वो आप लोग को बताना है। देखिए, पारंपरिक शिक्षा का उदय हुआ है, क्या पारंपरिक शिक्षा का उदय हुआ है? तो ये बिल्कुल रॉन्ग आंसर। व्यावसायिक शिक्षा का प्रोत्साहन मिला है, तो बिल्कुल मिला है, है ना। धार्मिक शिक्षा का विकास, ये बिल्कुल नहीं। केवल प्राचीन शिक्षा का संरक्षण, बिल्कुल नहीं। इसलिए हम लोग का बी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है आप लोग को दिया हुआ है, आर्थिक विकास का प्रमुख कारण क्या हो सकता है? आर्थिक विकास का प्रमुख क्या हो सकता है? उच्च शिक्षा, तकनीकी नवाचार, कृषि पर निर्भरता, धार्मिक अनुष्ठान। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तकनीकी नवाचार। ठीक है, आर्थिक विकास करना है तो आपको हाथ में हुनर लाना ही होगा, तभी होगा। तकनीकी आप लोग का नवाचार लाना ही होगा, तब जाके आपका आर्थिक विकास भी होगा। अदरवाइज सोचिएगा कि धार्मिक चीज़ों पे ध्यान देंगे, कृषि करेंगे और उच्च शिक्षा लेंगे, तो उससे आप लोग का एक बोला जाता है ना, पेट आप लोग पलेगा, लेकिन जो आप लोग का बड़ा बड़ा ड्रीम रहेगा वो पूरा नहीं होगा। वो ड्रीम आप लोग का तकनीक हाथ में हुनर रहेगा तो ही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है चौबीस नंबर में, औद्योगिक समाज में श्रमिकों की भूमिका क्या होती है? उत्पादन की वृद्धि, आर्थिक योजना बनाना, उपभोक्ता वस्तुओं का वितरण, खेती का विस्तार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्पादन का वृद्धि बढ़ाना, है ना। औद्योगिक समाज में श्रमिकों का मुख्य उद्देश्य होता है क्या है, वहाँ से अधिक से अधिक मात्रा में उत्पादन में वृद्धि करना, तभी ना आपको मालिक देगा पैसा। अगर उसका लॉस होगा तो आपको क्यों पैसा देगा? कोई भी तो लॉस में नहीं जाना चाहता है। अगर आप ही कुछ काम करवा रहे हैं, है ना, उससे आप मान के चलिए दस हज़ार पैसा दे रहे हैं और उससे आपका आठ हज़ार ही आ, आ रहा है, तो क्या आप उसको काम में रखिएगा? कभी नहीं रखिएगा। तो अगर आपको वो पचास हज़ार कमा के दे रहा है तब आप उसको दस हज़ार सैलरी दीजिएगा। तो कुछ इस तरह का नियम चलता है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, 25 में पूर्व औद्योगिक समाज में मुख्य ऊर्जा स्रोत क्या था? पूर्व पूर्व औद्योगिक समाज में मुख्य ऊर्जा स्रोत क्या था? कोयला, जल ऊर्जा, मानव श्रम या फिर तेल। तो पूर्व औद्योगिक समाज में मुख्य ऊर्जा का स्रोत ये था आप लोग का मानव श्रम, है ना। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट है देखिए छब्बीस नंबर में, राजनीतिक स्थिरता का आर्थिक विकास से क्या संबंध है? राजनीतिक स्थिरता से आर्थिक विकास में वृद्धि होती है, या फिर राजनीतिक अस्थिरता से आर्थिक विकास में वृद्धि होती है, या फिर दोनों में कोई संबंध नहीं है, या फिर आर्थिक विकास से राजनीतिक स्थिरता में कमी आती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, यानी कि राजनीतिक स्थिरता से आर्थिक विकास में वृद्धि होती है। अगर राजनीतिक स्थिर नहीं रहेगा, है ना, गठबंधन सरकार रहेगा, सरकार गिरते रहेगा उठते रहेगा, तो उसे डेवलपमेंट का जो कार्य रहेगा वो होगा ही नहीं, सही योजना आम जनता पास पहुंचेगा ही नहीं, है ना। इसीलिए राजनीतिक स्थिरता बहुत ही ज़रूरी है ताकि जो इकोनॉमिक और डेवलपमेंट हो, ठीक है, नहीं तो अस्थिरता रहेगा तो कभी आर्थिक विकास होगा ही नहीं। चलिए नेक्स्ट है सत्ताईस नंबर में, श्रम विभाजन का प्रभाव समाज में किस रूप में देखा जा सकता है? बताइए, श्रम विभाजन का प्रभाव समाज में किस रूप में देखा जा सकता है? कौशल विकास के रूप में, बेरोजगारी के रूप में, तकनीकी ज्ञान में कमी के रूप में, या फिर सांस्कृतिक संरक्षण के रूप में। तो श्रम विभाजन का प्रभाव समाज में हम लोग कौशल विकास के रूप में देख सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है अट्ठाईस नंबर में, औद्योगिकरण ने किस प्रकार के रोजगार के अवसर उत्पन्न किए हैं? बताइए, औद्योगिकरण ने किस प्रकार के रोजगार के अवसर उत्पन्न किए हैं? बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग और फैक्ट्री कार्य। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है, थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं, अच्छा नहीं दिख रहा है, रेड अच्छा रहेगा नहीं, हाँ रेड अच्छा रहेगा। चलिए चलिए नेक्स्ट है उनतीस नंबर में, आर्थिक विकास का सामाजिक परिणाम क्या हो सकता है? सामाजिक असमानता का उदय, गरीबी में वृद्धि, शिक्षा के अवसरों में कमी, या फिर बेरोजगारी में वृद्धि। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सामाजिक असमानता का उदय। ए नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है आप लोग का, देखिए किस प्रकार की अर्थव्यवस्था में श्रम विभाजन अधिक देखा जाता है? बताइए, किस प्रकार की अर्थव्यवस्था में श्रम विभाजन अधिक देखा जाता है? कृषि आधारित, उद्योग आधारित, व्यापार आधारित, या फिर मिश्रित अर्थव्यवस्था आधारित। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, यानी कि उद्योग आधारित। चलिए नेक्स्ट है देखिए नेक्स्ट जाने से पहले देखिए आप लोग के लिए कुछ लेके आए हैं हिंदी क्वेट्स। और देखिए सफलता वो नहीं होता है जो हम पाना चाहते हैं, सही बात है, सफलता वो नहीं होता है जो हम पाना चाहते हैं, सफलता वो होती है जो हम खुद के लिए चुनते हैं, ठीक है। अगर कोई भी इंसान को देखिए, कोई भी इंसान है, कोई भी चीज़ देखा देखी करते हैं तो कभी भी देखा देखी नहीं करना चाहिए। हर इंसान को एक ड्रीम सेट करना चाहिए और उसमें वो उसको फोकस करना चाहिए, तब जाके वो सफलता प्राप्त करेगा, उस समय उसको खुशी आएगा, ठीक है। देखा देखी कुछ नहीं आ, किया जाना चाहिए, ठीक है। और एक कहावत है ना गांव में कि आ, दस सुअर को देख के एक बिल्ली थी वो भी चल गई, जाके कुआं में डूब गई, है ना। सुअर को आप लोगों को तो पता ही होगा, एक झुंड में चलता है, तो ही पीछे पीछे एक कुत्ता जाता है, है ना, देखता है क्या करने जा रहा है, तो पता चला वो सब कुआं में डूब गया, तो वो भी छलांग लगा दिया। तो उस तरह नहीं करना है, ठीक है। इसलिए वही कहा है, सफलता वो नहीं होता जो हम पाना चाहते हैं, सफलता वो नहीं होता है जो कि हम पाना चाहते हैं, बल्कि सफलता वो होता है जो हम खुद के लिए चुनते हैं, अपने लिए चुनते हैं, वही हम लोग का असली सफलता होता है, राइट। चलिए नेक्स्ट है, देखिए इकतीस नंबर में, इकतीस नंबर में देखिए आप लोग, शहरी सामाजिक संगठन में कौन सा पारंपरिक कारक अभी भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? जाति, क्षेत्र, उद्योग, सरकारी योजनाएं। ये जाति बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट देखिए, शहरीकरण के कारण पारंपरिक संगोत्रता में कौन सा परिवर्तन देखा गया है? इसकी सामाजिक भूमिका में कमी हुई है, संगोत्रता में वृद्धि हुई है, कोई बदलाव नहीं हुआ है, केवल ग्रामीण क्षेत्रों में प्रभाव पड़ा है। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसकी सामाजिक भूमिका में कमी, ठीक है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का तैंतीस नंबर में, शहरी समाज में जाति व्यवस्था का क्या स्वरूप होता है? पारंपरिक रूप से मजबूत, स्वरूप में परिवर्तनशील, पूरी तरह समाप्त, ग्रामीण समाज जैसा ही। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, यानी कि स्वरूप में परिवर्तनशील। नेक्स्ट है, चलिए, शहरी समाज में धर्म का क्या प्रभाव होता है? धर्मनिरपेक्षता का विकास, धार्मिक संघर्षों में वृद्धि, धार्मिक संस्थाओं का हवास, धार्मिकता में वृद्धि। इसका राइट आंसर हो जाएगा धर्मनिरपेक्षता का विकास, यानी कि ए नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आप लोग को देखिए, शहरी समुदायों में सामाजिक स्तरीकरण का प्रमुख आधार क्या होता है? आर्थिक स्थिति, शिक्षा, जाति और धर्म, सभी उपरोक्त। <coughs> तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आप लोग का दिया हुआ है, शहरी गतिशीलता में मुख्य रूप से कौन सा कारक भूमिका निभाता है? शहरी गतिशीलता में मुख्य रूप से कौन सा कारक भूमिका निभाता है? शिक्षा का स्तर, जाति, संगोत्रता, धार्मिक आस्थाएं। इसका राइट आंसर हो जाएगा शिक्षा का स्तर, यानी कि ए नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल और राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, शहरी क्षेत्रों में नृजातिक अनेकता का क्या परिणाम हो सकता है? सामुदायिक विभाजन, सामुदायिक एकीकरण, शांति और सौहार्द, या फिर जातिगत समानता। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, यानी कि सामुदायिक विभाजन। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आप लोगों को देखिए, शहरी पड़ोसदारी का प्रमुख सामाजिक कार्य क्या होता है? बताइए। देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है सुरक्षा प्रदान करना, धार्मिक कार्यों का आयोजन, या फिर जाति आधारित समूह बनाना, या फिर सामाजिक नियंत्रण। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सामाजिक नियंत्रण, डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल और राइट आंसर हो जाएगा। देखिए उनचालीस नंबर में दिया हुआ है शहरी पड़ोसदारी में सामाजिक संबंध कैसे होती है? औपचारिक और अज्ञात, निकट और घनिष्ठ, केवल औपचारिक, आर्थिक आधारित। इसका राइट आंसर हो जाएगा औपचारिक और अज्ञात। ठीक है, आसपास के लोगों को शहर में नहीं जानते हैं ना, क्या हो रहा है, लड़ाई हो रहा है, झगड़ा हो, कोई मतलब नहीं। लेकिन वही गांव में रहता है वह आ, कोई भी अगल बगल में रहता है तो उसको अच्छे तरीके से लोग जानते हैं, क्या करता है, नहीं करता है, क्या खाता है, पीता है, कहाँ जाता है, नहीं जाता, सभी का आ, यानी कि एक प्रकार कहता है कि सामाजिक संबंध बहुत ही अच्छा रहता है। मिलजुल के गांव के लोग रहते हैं, लेकिन वही शहर की बात करते हैं वहाँ पे मिलजुल के नहीं रहते हैं, अपने पड़ोसी को नहीं पहचानते हैं। चलिए नेक्स्ट है और चालीस नंबर में, चालीस नंबर में देखिए आप लोगों को दिया हुआ है क्या, शहरी और ग्रामीण समाजों के बीच प्रमुख जनसांख्यिकीय अंतर क्या है? शहरी क्षेत्रों में जनसंख्या घनत्व अधिक होता है, ग्रामीण क्षेत्रों में अधिक शिक्षा होती है, शहरी क्षेत्रों में मृत्यु दर अधिक होती है, ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य सेवाएं बेहतर होती है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर शहरी क्षेत्रों में जनसंख्या घनत्व अधिक होता है। सही बात है, गांव में तो उतना और जनसंख्या नहीं होता है, लेकिन शहर में अधिक मात्रा में जनसंख्या होता है और डेवलपमेंट की जो कार्य होती है शहर में ही ज़्यादा होती है, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा लोग लोग रहते हैं तो उसका ज़रूरत भी ज़्यादा चीज़ों को पड़ेगा, है ना, इसलिए वहाँ पे शहर में डेवलपमेंट की कार्य अत्यधिक होती है। चलिए नेक्स्ट है, शहरीकरण का प्रमुख सामाजिक परिणाम क्या होता है? सामाजिक गतिशीलता में वृद्धि, सामाजिक स्थिरता, समा-, ग्रामीण समाज का विस्तार, या फिर पारंपरिक मूल्यों की सुरक्षा। इसका राइट आंसर हो जाएगा सामाजिक गतिशीलता में वृद्धि। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, बयालीस नंबर में, शहरी क्षेत्रों में सामुदायिक एकीकरण किससे प्रभावित होता है? आर्थिक समानता से, जातिगत भिन्नता से, सांस्कृतिक भिन्नता से, राजनीतिक व्यवस्था से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सांस्कृतिक भिन्नता से, यानी कि सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, शहरी समाज में पारंपरिक संगठनों का कौन सा रूप अधिक प्रभावी होता है? धार्मिक संगठन, जातिगत संगठन, पेशेवर संगठन या फिर उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा पेशेवर संघ। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है चौवालीस नंबर में, शहरी समाज में पारिवारिक संरचना में किस प्रकार के परिवर्तन देखा गया है? ऑप्शन में देखिए आप लोग दिया हुआ संयुक्त परिवार से एकल परिवार की ओर, एकल परिवार से संयुक्त परिवार की ओर, या फिर कोई बदलाव नहीं, या फिर पारिवारिक संरचना में कोई महत्व नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा संयुक्त परिवार से एकल परिवार के और। ठीक है, शहर में ही देखने को मिलेगा आप लोग को, जॉइंट फैमिली नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन वही गांव में चले जाइए वहाँ पे आपको जॉइंट फैमिली देखने को मिलेगा। शहर में क्या होता है, अलग अलग रहते हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट है पैंतालीस नंबर में, पैंतालीस नंबर में देखिए आप लोगों का दिया हुआ है, देखिए शहरी और ग्रामीण समाज के बीच प्रमुख सामाजिक सांस्कृतिक अंतर क्या है? शहरी समाज अधिक आधुनिक और खुला होता है, ग्रामीण समाज अधिक परंपरागत होता है, या फिर शहरी समाज में धार्मिकता अधिक होती है, या फिर ग्रामीण समाज में सांस्कृतिक एकरूपता होती है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा शहरी समाज अधिक अत्याधुनिक और खुला होता है, सही बात है। ठीक है, शहरी समाज जो होता है अधिक ही खुला रहता है, आधुनिक रहता है, है ना, आधुनिक चीज़ों से लैस रहता है, इसीलिए ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, शहरीकरण के कारण पारंपरिक जातिगत संरचना में क्या परिवर्तन आया? बताइए, शहरीकरण के कारण पारंपरिक जातिगत संरचना में क्या परिवर्तन आया है? यह कमजोर हुई है, या फिर यह अधिक मजबूत हुई है, या फिर कोई बदलाव नहीं आया है, या फिर केवल शहरों में इसका प्रभाव हुआ है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कमजोर हुआ है। ठीक है, शहरीकरण के कारण जो और जाति प्रथा था, जाति संरचना था, वो कमजोर पड़ा है कहीं ना कहीं, इसीलिए हम लोग का ए नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, शहर में देखिए कोई भी जाति का आदमी, कोई भी धर्म का आदमी, सब लोग के साथ उठन बैठन होता है, खान पान होता है। आ, शहर में होटल रहता है, क्या मुस्लिम को होटल में हिंदू को लोग नहीं खाते हैं? या फिर आ, आ, कोई भी दूसरे जात के लोग दूसरे जात के होटल या कोई भी चीज़ को क्या नहीं परचेस करते हैं, नहीं खाते हैं? वो करते हैं। लेकिन गाँव गाँव में अभी जाइएगा वो आप लोग को नहीं देखने को मिलेगा। एक प्रकार का जाति व्यवस्था गाँव में अभी भी बरकरार है।
जो कि देश के लिए बहुत ही बड़ा समस्या है। चलिए नेक्स्ट है, शहरी समाज में सामाजिक गतिशीलता का मुख्य कारण क्या है? बताइए, शहरी समाज में सामाजिक गतिशीलता का मुख्य कारण क्या है? शिक्षा और रोजगार के अवसर, धार्मिक आस्थाएं, या फिर पारिवारिक संगोत्रता, या फिर क्षेत्र पहचान। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा शिक्षा और रोजगार के अवसर, यानी कि ए नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका दिया हुआ है, देखिए शहरी पड़ोसदारी में सामाजिक एकीकरण कैसे सुनिश्चित किया जा सकता है? बताइए, शहरी पड़ोसदारी में सामाजिक एकीकरण कैसे सुनिश्चित किया जा सकता है? समान सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, आर्थिक समानता, सामाजिक सेवा कार्यों द्वारा, या फिर धार्मिकता के माध्यम से। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सामाजिक सेवा कार्यों द्वारा, यानी कि सी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, शहरी समाज में सामुदायिक विभाजन का कारण क्या हो सकता है? बताइए, शहरी समाज में सामुदायिक विभाजन का कारण क्या हो सकता है? नृजातिक भिन्नता, आर्थिक असमानता, धार्मिक विभाजन, या फिर उपरोक्त सभी। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी कि नृजातिक भिन्नता और आर्थिक असमानता, धार्मिक विभाजन, ये सब होता है शहरी में सामुदायिक विभाजन के कारण। चलिए नेक्स्ट है फिफ्टी नंबर में, यानी कि पचास नंबर में देखिए आप लोगों को दिया हुआ है, शहरी क्षेत्रों में सामाजिक संरचना किस प्रकार से संगठित होती है? बताइए, शहरी क्षेत्रों में सामाजिक संरचना किस प्रकार से संगठित रहती है, एकजुट रहती है? ऑप्शन में दिया हुआ है औपचारिक और संस्थागत, अनौपचारिक और पारंपरिक, या फिर अनियंत्रित और अराजक, या फिर धार्मिक और आध्यात्मिक। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका औपचारिक और संस्थागत, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। देखिए एक आप लोग को लेके आए हैं क्वेश्चन, राह संघर्ष की जो चलता है, राह संघर्ष की जो चलता है वही संसार को बदलता है, जिसने रातों से जंग जीती सुबह सूर्य बनकर वही चमका। यानी कि दोस्तों जिसके राह में संघर्ष है वही एक दिन संसार को बदलता है, वही एक दिन कामयाबी हासिल कर पाता है। जिसने रातों की और नींद को उड़ाया है वही एक दिन सूर्य बनकर और निकला है, वही एक दिन सूर्य बन के निकला है। यानी कि दोस्तों जो संघर्ष करता है वो एक दिन सफलता प्राप्त कर ही लेता है और संसार को भी एक प्रकार से बदलने का कार्य करता है। इसलिए संघर्ष से कभी डरिएगा नहीं। जीवन का दूसरा नाम ही है संघर्ष। आप जिंदा है तो संघर्ष करना ही होगा, ठीक है। नौकरी लेना है तो आप लोग को संघर्ष करना ही होगा।
है ना। अगर संघर्ष नहीं कीजिएगा, नहीं तो जब सफलता प्राप्त कर लीजिएगा उस समय क्या बतलाइएगा कि सिर्फ हम बारह से तेरह घंटा सोते थे, रील्स देखते थे, आराम से अच्छा अच्छा खाना खाते थे, घूमते थे फिरते थे, यही सफलता प्राप्त कीजिएगा तो ही बताइएगा, ये नहीं बताइएगा। इसीलिए संघर्ष से कभी भागना नहीं है। कोई भी सब सक्सेसफुल इंसान का देखिएगा, उसका संघर्ष देखिएगा, एकदम रोंगटा खड़ा हो जाएगा। इस तरह से संघर्ष रहता है। इसलिए संघर्ष से कभी मत डरिए, अभी सफलता प्राप्त कर लीजिएगा, अभी संघर्ष कीजिएगा तो आने वाले दिन में आपको सफलता प्राप्त होगा। वही समय मीडिया वाले आप लोग पास जाएंगे, अखबार वाले जाएंगे, तो भी आप लोग कहानी बताइएगा, है ना, कि इतना संघर्ष किए तब जाके ये सफलता प्राप्त हुआ। तो आप लोग भी समाज में एक रोल आइडियल पर्सन बन जाएंगे, ठीक है। तो आप लोग डिसाइड करना है आइडियल पर्सन बनना है या फिर आम इंसान की ज़िंदगी जीना है, ये आप लोग पे डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न बढ़ते हैं। शहरी समाज में परिवार की सामाजिक भूमिका में क्या बदलाव आया है? सामाजिक नियंत्रण में कमी आई है, शिक्षा का प्रसार हुआ है, धार्मिक कार्यों का संचालन हुआ है, सांस्कृतिक परंपराओं का संरक्षण हुआ है। तो शहरी समाज में परिवार सामाजिक भूमिका में ये आपका सामाजिक नियंत्रण में कमी आई है, इसीलिए ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है बावन नंबर। बावन नंबर में देखिए दिया हुआ है, शहरी और ग्रामीण समाज में सामाजिक गतिशीलता में क्या अंतर होता है? शहरी समाज में गतिशीलता अधिक होती है, ग्रामीण समाज में गतिशीलता अधिक होती है, या फिर दोनों में समान गतिशीलता होती है, या फिर कोई निश्चित अंतर नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शहरी समाज में गतिशीलता अधिक होती है, इसलिए ए नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न ये आप लोग का देखिए दिया हुआ है तिरपन नंबर में, शहरी क्षेत्रों में सामाजिक संगठन का प्रमुख आधार क्या होता है? बताइए, शहरी क्षेत्रों में सामाजिक संगठन का प्रमुख आधार क्या होता है? आर्थिक संरचना, जातिगत संरचना, धार्मिक संरचना या फिर पारिवारिक संरचना। तो ये आप लोग को होता है आर्थिक संरचना, ठीक है, यानी कि इकोनॉमिक एक्सट्रैक्चर। चलिए नेक्स्ट है चौवन नंबर। चौवन नंबर में देखिए दिया हुआ है, शहरीकरण के प्रभाव से किस प्रकार की सामाजिक समस्याएं उत्पन्न होती है? शहरीकरण से प्रभाव के कारण समाज में किस प्रकार की समस्याएं उत्पन्न होती है वो आप लोग को बताना है। भीड़ भाड़ और यातायात की समस्या, सामाजिक असमानता, सांस्कृतिक क्षरण या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा चौवन का उपरोक्त सभी, यानी कि ये सभी समस्या उत्पन्न होता है। भीड़ भाड़ बहुत आप लोगों को शहर में देखने को मिलेगा, गाड़ी बहुत चलेगा, पी पाए पों करते रहेगा, एक्सीडेंट बहुत होता है, भीड़ रहेगा, गाड़ी चलेगा, एक्सीडेंट होगा ही, है ना। सामाजिक असमानता रहेगा, सांस्कृतिक एकदम लुप्त के कगार पे आप लोग को देखने को मिलेगा, है ना। चलिए नेक्स्ट है पचपन नंबर में, शहरी समाज में जाति व्यवस्था किस प्रकार कार्य करती है? कम प्रभावशाली, पूरी तरह से प्रभावी, केवल उच्च जातियों में, या फिर जाति व्यवस्था कोई प्रभाव नहीं। तो ये आप लोग बता देना चाह रहे हैं, शहरी समाज में जाति व्यवस्था ये बहुत ही कम प्रभाव इसका रहता है। जाति का कोई एकदम ना के बराबर ही प्रभाव कर सकते हैं शहर में, क्योंकि शहर में सभी वर्ग के लोग रहते हैं, है ना, आदिवासी, दलित, पिछड़ा, ठीक है, और हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, यानी कि सभी वर्ग का रहता है, सभी धर्म के लोग और निवास करते हैं। चलिए नेक्स्ट है, शहरीकरण के कारण पारंपरिक धर्म क्या परिवर्तन देखा गया है? धर्मनिरपेक्षता में वृद्धि, धार्मिक कट्टरता में वृद्धि, धार्मिक संगठन का हवास, या फिर धर्म का विस्तार हुआ है। इसका राइट आंसर हो जाएगा धर्मनिरपेक्षता में वृद्धि हुआ है। चलिए ए नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, शहरी समाज में सांस्कृतिक भिन्नता का प्रमुख परिणाम क्या होता है? सांस्कृतिक संघर्ष, सांस्कृतिक एकता, सांस्कृतिक क्षरण या फिर सांस्कृतिक समृद्धि। इसका राइट आंसर हो जाएगा सांस्कृतिक संघर्ष। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग को दिया हुआ है, शहरी समाज में सामाजिक स्तरीकरण का क्या आधार होता है? आर्थिक स्थिति, जाति, धर्म या फिर शिक्षा। तो देखिए शहरी समाज में सामाजिक स्तरीकरण का होता है जो कि आर्थिक स्थिति बहुत ही स्ट्रोंग होता है, गांव की अपेक्षा बहुत ही स्ट्रोंग रहता है। गांव के आदमी को तो खाने का लाला पड़ जाते हैं, है ना। आप लोग कुछ साल पहले ही, अगले साल आप लोग देखने को मिलेगा, एक दुमका का एक जगह है, है ना, उसका नाम तो याद नहीं आ रहा, लेकिन वहाँ एक बूढ़ी थी, एक औरत थी, जिसको भूख से तड़पते हुए वो, वो मर गई। इस प्रकार से इकोनॉमिक कंडीशन झारखंड का भी बहुत ख़राब है। झारखंड अलग हुए तो एकदम चौबीस साल हो गया, लेकिन झारखंड की आज भी समस्या और ज्यों का त्यों है। सिर्फ पाँच परसेंट लोगों का ही विकास हुआ है। झारखंड तो फोर्टी परसेंट पूरे भारत का खनिज संपदा है, लेकिन यहाँ के लोग गरीब हैं। यहाँ की नेता अमीर है, लेकिन झारखंड की जो जनता है वो गरीब है। झारखंड अमीर है लेकिन यहाँ की जनता गरीब है। ठीक है, इस बात को आप लोग देखना होगा, क्योंकि आज भी समस्या वही है। आज भी लोग शिक्षा शिक्षा के लिए तो कर ही रहे हैं, सड़क बिजली के लिए आंदोलन कर रहे हैं, घर के लिए आंदोलन कर रहे हैं, खाना के लिए आंदोलन कर रहे हैं। तो ये कहाँ से डेवलपमेंट हुआ है जो चौबीस साल में होना चाहिए? चौबीस साल में युवा हो जाता है, कोई भी इंसान पैदा लेगा तो चौबीस साल में और जवान हो जाता है, लेकिन झारखंड जवान हुआ है, लेकिन विकास के नाम पे यहाँ पे गोलगप्पा सन्नाटा हुआ है।
सरकार तो बहुत बार चेंज हुई, नई नई सरकारों का गठन हुआ, लेकिन सरकार ने जो वादा करती वो सरकार खरा नहीं उतर पाती है। आप लोग अभी वर्तमान सरकार को भी देख लीजिए, चुनाव पूर्व ही इसने और इन्होंने घोषणा किया था कि एक साल में पाँच लाख युवाओं को रोजगार देंगे, रोजगार नहीं दे पाएंगे तो बेरोजगारी भत्ता देंगे। लेकिन देखिए ना रोजगार मिला पाँच लाख युवाओं को, ना ही बेरोजगारी भत्ता मिला। कुल मिला के अभी के युवा जो ठगे जा रहे हैं, कोई भी सरकार आए है ना, एकदम ठगना ही है। इसीलिए आप लोगों पढ़ाई के साथ साथ आप लोग एक एक्स्ट्रा साइड भी पकड़ लीजिएगा, ऑप्शन भी बना के चलिएगा, नहीं तो बहुत ही दिक्कत होने वाला है। किसी एक चीज़ पे डिपेंड नहीं रहना है, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग बढ़ते हैं। देखिए दिया हुआ है आप लोग का, शहरी पड़ोसदारी में सामाजिक संबंधों का प्रमुख आधार क्या होता है? पेशेवर समानता, जातिगत समानता, सांस्कृतिक समानता या फिर आर्थिक समानता। इसका राइट आंसर हो जाएगा आर्थिक समानता, ठीक है। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों को देखिए दिया हुआ है। देखिए नेक्स्ट प्रश्न जाने से पहले देखिए Johar Exam टीम के द्वारा आप लोगों को नोट्स तैयार किया गया है, जो कि दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला आगामी आने वाली Jharkhand Mahila Supervisor की एग्जामिनेशन में आप लोगों को यहीं से हंड्रेड परसेंट प्रश्न देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप लोगों का भी सपना है, ड्रीम है, गोल है Jharkhand Mahila Supervisor में एक सीट पक्का करना, तो दोस्तों ये नोट्स आप लोगों के रामबाण साबित होने वाला है, ठीक है। चाहे सोशोलॉजी की बात करते हैं, चाहे HOME SCIENCE की बात करते हैं, चाहे साइकोलॉजी की बात करते हैं, चाहे Paper 2 Hindi की बात करते हैं, चाहे पेपर 1 की बात करते हैं, सभी के लिए दोस्तों बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट्स तैयार किया गया है। देखिए तैयारी तो आप लोग बता देना चाह रहे हैं सभी लोग करते हैं, लेकिन क्या सभी का सिलेक्शन हो पाता है? नहीं हो पाता। सिलेक्शन उसी को होता है जिसको प्रॉपर तरीके से और गाइडेंस मिल पा, आ, मिल पाता है, सही और स्टडी कंटेंट मिल पाता है, वही सफलता प्राप्त करता है, ठीक है। तो Johar Exam टीम के द्वारा दोस्तों आप लोग के नोट्स फिर से बता देना चाह रहे हैं, तैयार किया गया है और ये सिलेबस के अकॉर्डिंग ही है, ठीक है। इससे बाहर आप लोग कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, इससे ही आप लोग का एग्जामिनेशन में प्रश्न देखने को मिलेगा। बशर्ते जितना भी आप लोग को Johar Exam टीम के द्वारा आप लोग को बतलाया जाएगा, आप लोग को सभी को फॉलो करने की आवश्यकता है। फॉलो कीजिएगा तो ही आप लोग का होगा, अदरवाइज सोचिएगा कि ऐसे ही कर लेंगे, ये पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो अगर आप लोग भी चाहते हैं अपने माँ बाप को सपनों को साकार करना, अपने जो सपना देखे हैं उसको साकार करना, और झारखंड सरकार में mahila supervisor में आप लोग जॉब प्राप्त करना चाहते हैं, ऑफिसर बनना चाहते हैं, तो ये नोट्स आप लोग के लिए रामबाण साबित होने वाला है, ठीक है। तो चलिए अब बताते हैं आप लोग कैसे नोट्स प्राप्त करना है, नहीं प्राप्त करना है, तो सारा प्रक्रिया आप लोग बताते हैं। देखिए आप लोग एक नंबर दिख रहा होगा, दिख रहा है कि नहीं? दिख नहीं रहा है तो आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, eight seven eight nine one two five two two nine, ठीक है। इस नंबर पर आप लोग क्या करना है, टू हंड्रेड पेमेंट करना है। कितना करना है, टू हंड्रेड पेमेंट करना है। Then उसके बाद स्क्रीनशॉट आप लोग को इसी व्हाट्सअप नंबर पे आप लोग को भेज देना है। उसके बाद भेज के आप लोग को बता देना है कि आपको कौन सा सब्जेक्ट का चाहिए, सोशियोलॉजी चाहिए, HOME SCIENCE का चाहिए, या फिर साइकोलॉजी, या फिर Paper 2 Hindi, या फिर पेपर 1, जिसका भी चाहिए आप लोग स्क्रीनशॉट के साथ आप लोग मेंशन कर दीजिएगा अपना मैसेज को। उसके बाद Johar Exam टीम के द्वारा आप लोग को दो मिनट के अंदर में नोट्स प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। उसके बाद आप लोग का जो सपना है, ड्रीम है, गोल है, वो आप लोग प्राप्त कर पाइएगा, ठीक है। और इसके अलावा Johar Exam का टीम आपको आप लोग के लिए भरपूर सहयोग कर रही है, है ना। और पिछले आठ से दस महीना से आप लोग के लिए और कड़ी मेहनत कर रही है, तो आप लोग को भी फर्ज बनता है कि आप लोग भी मेहनत करें, ठीक है। तो चलिए देखिए, आप लोग Johar Exam टीम के द्वारा आप लोग के लिए Jharkhand Mahila Supervisor के लिए टेस्ट सीरीज़ भी और तैयार किया गया। टेस्ट सीरीज़ देना दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके बिना आप लोग सफलता की कभी उम्मीद भी नहीं कर सकते हो। उम्मीद करना भी खुद में बेईमानी होगा, ठीक है, क्योंकि टेस्ट सीरीज़ देने से बहुत सारा बेनिफिट होता है। आपका पहला बेनिफिट होता है, देखिए आपका मार्क्स इंक्रीज होगा। दूसरा क्या बेनिफिट होता है, आपको पता चलता है क्वेश्चन किस प्रकार का आता है। तीसरा पता चलता है कि एग्जाम में जो आप गलती करने वाले हैं वो घर में ही गलती कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये आप लोगों का बहुत बड़ा फ़ायदा है, ठीक है। और फोर्थ है आप लोगों का टाइम मैनेज करना, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि किसी भी एग्जामिनेशन को आप लोग करेक्ट करना है तो टाइम आप लोग को वो उसको प्रेपर तरीके से करना ही होगा। दो घंटा का टाइम दिया है तो दो घंटा के अंदर में ही करना है, एक मिनट भी डिले हो जाएगा तो आपका कॉपी छीन लिया जाता है, ठीक है। तो ये कंप्यूटर बेस्ड होगा तो ऑटोमेटिकली आपका शटर डाउन हो जाएगा, ठीक है। पता चलेगा आप लोग प्रैक्टिस करके नहीं गए हैं, आप पढ़ लिए हैं सिलेबस का सारा, लेकिन पता चल रहा है कि वो कहाँ से दे रहा है। आपको लगेगा कि चारों ऑप्शन एक ही है, तो एक ही है तो आप लोग अंदाजी किसी में लगा दीजिएगा, अंदाजी लगा दीजिएगा तो फिर पता चलेगा तीन क्वेश्चन आप लोग गलत कीजिएगा तो एक मार्क्स आप लोग का कट जाएगा। इसीलिए आप लोग का अंदाजी भी नहीं लगाना, जो आपको आएगा वही आप लोग करना है, ठीक है। तो आप लोग को बेनिफिट बता दिए, ठीक है। तो अगर आप लोगों को सपना है, ड्रीम है, गोल है Jharkhand Mahila Supervisor में एक सीट पक्का करना, तो आप लोग के लिए नोट्स आप लोग के लिए रामबाण साबित, राम नोट्स हो गया, टेस्ट सीरीज आप लोग के रामबाण साबित होने वाला है, ठीक है। तो देखिए हम लोग पास कौन सा कौन सा आप लोग का टेस्ट सीरीज बना हुआ है। तो देखिए पेपर वन हो गया आपका, पेपर टू में देखिए हिंदी हो गया, खोटा हो गया, नागपुरी हो गया, इन सभी के लिए बना हुआ है। पेपर थर्ड की हम लोग बात करते हैं, पेपर थर्ड में देखिए सोशोलॉजी हो गया, HOME SCIENCE हो गया, साइकोलॉजी हो गया, इन सभी के लिए बना हुआ है, ठीक है। और टोटल आपको दस दस मॉक टेस्ट मिलने वाला है, जो कि इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड क्वेश्चन है। इसी प्रकार के क्वेश्चन आप लोग का एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा, ठीक है। और यही सेम पैटर्न आप लोग को रहेगा, ठीक है। तो देखिए आप लोग कैसे प्राप्त करना है, नहीं करना है, तो देखिए आप सभी को एक नंबर दिख रहा होगा eight seven eight nine one two five two two nine. इस नंबर पर आपको क्या करना है, टू हंड्रेड पेमेंट करना है। देन उसके बाद स्क्रीनशॉट आप लोग इसी व्हाट्सअप नंबर में भेज देना है। व्हाट्सअप नंबर भेज के आपको बता देना है कि कौन सा पेपर का चाहिए, Paper 1 का चाहिए या फिर Paper 2 हिंदी और नागपुरी खोरठा, जिसका भी चाहिए आप बता दीजिएगा, ठीक है। एंड पेपर थर्ड में देखिए आप लोग Sociology है, HOME SCIENCE है, साइकोलॉजी है, एनी how जिसका भी चाहिए आप लोग का आ, बता दीजिएगा। उसके बाद Johar Exam टीम के द्वारा आप लोग को 2 मिनट के अंदर में आ, ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। उसके बाद आप लोग वहां से अपना मॉक टेस्ट दे सकते हैं, अपने आप को जांच सकते हैं कि आप कितना पानी में हैं नहीं हैं, ठीक है। और आप लोग क्लियर कर देना चाह रहे हैं, देखिए एक पेपर का फी 200 है, दो पेपर लीजिएगा तो 400 रुपया लगेगा, तीन पेपर लीजिएगा, तीनों पेपर लीजिएगा तो तीन, छः सौ रुपया लगेगा, ठीक है। तो आप लोग सारा प्रोसेस पता चल गया। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। साठ नंबर में, साठ नंबर में देखिए आप लोग को दिया हुआ है क्या, शहरीकरण के कारण शैक्षिक स्तर में क्या परिवर्तन हुआ है? शैक्षिक स्तर में वृद्धि हुआ है, शैक्षिक स्तर में कमी हुआ है, शैक्षिक असमानता में वृद्धि हुई है, या फिर केवल निजी शिक्षा का विस्तार हुआ। तो शहरीकरण के कारण शैक्षिक स्तर में ये आप लोग का वृद्धि हुआ है, ठीक है, इसलिए ए नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आप लोग देखिए दिया हुआ है, भारत के निम्नलिखित जनजातीय समुदायों में कौन सा समुदाय नागालैंड में प्रमुख है, यानी कि वहाँ पे प्रमुख है, वहाँ पे पाया जाता है? भील, संथाल, गोंड, नागा। तो नागा ये जनजाति दोस्तों जो कि आप लोग बहुत ही यातायात में आप लोग को नागालैंड में देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग को देखिए बासठ नंबर में, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति झारखंड राज्य में प्रमुख रूप से पाई जाती है? कौन सी जनजाति है जो कि झारखंड में पाई जाती है? टोडा, संथाली, गारो, खासी। तो ये संथाली जनजाति दोस्तों जो कि झारखंड में बहुत ही अधिक मात्रा में पाई जाती है और झारखंड में सबसे अधिक जनजाति की बात करते हैं संथाली जनजाति पाई जाती है, जो कि इसका क्षेत्र है संथाल परगना, वहाँ पे सबसे ज़्यादा आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। और झारखंड में बात करते हैं दोस्तों सबसे अधिक भाषा बोली जाती है हिंदी के, और सेकेंड स्थान में संथाली का बोला जाता है। थर्ड स्थान में झारखंड का कौन सा भाषा सबसे अधिक बोला जाता है वो आप लोग कमेंट करके बताइएगा ज़रूर, ठीक है। जितने भी आप लोग कैंडिडेट होंगे उधर दुमका, जामताड़ा और भारत झारखंड के जितने में होंगे सभी को ही बताइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आप लोग का तिरसठ नंबर में। तिरसठ नंबर में देखिए आप लोग का दिया हुआ है क्या, जनजातियों की प्रमुख विशेषताओं में क्या शामिल होता है? समान भाषा और संस्कृति, सामान्य भौगोलिक क्षेत्र, पारंपरिक धार्मिक मान्यताएं और उपरोक्त सभी। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तिरसठ का, देखिए जनजातियों की प्रमुख विशेषता ये होती है कि उनका समान भाषा रहेगा, उनका खुद का संस्कृति रहेगा, रहन सहन उन लोग अलग रहेगा, ठीक है। और देखिए सामान्य भौगोलिक क्षेत्र रहता है, पारंपरिक धर्म मान्यताएं रहता है उन लोग का, है ना, इसीलिए डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। चलिए नेक्स्ट है चौंसठ नंबर में, जनजाति और जाति के बीच में मुख्य अंतर क्या है? जाति और जनजाति में क्या अंतर होता है ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। देखिए जनजाति समुदाय एक प्राचीन समूह है, जबकि जाति एक सामाजिक विभाजन है। या फिर बी में दिया हुआ है जाति समुदाय केवल हिंदू धर्म पाया जाता है, या फिर सी में दिया हुआ है देखिए आप लोग का जनजाति का अर्थ सामाजिक वर्ग है, या फिर डी में दिया हुआ है जनजातियों का कोई सांस्कृतिक आदान प्रदान नहीं होता है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बताइए इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, यानी कि जनजाति समुदाय एक प्राचीन समूह है, जबकि और उसका जाति जो कि एक सामाजिक विभाजन है, ठीक है, इसीलिए हम लोग का ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आप लोग को देखिए पैंसठ नंबर में दिया हुआ है, भारत में जनजाति और जाति के बीच सांस्कृतिक आदान प्रदान के एक उदाहरण कौन सा है? भोजन की आदतों का एकीकरण, धर्म परिवर्तन, भाषाई आदान प्रदान या फिर उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन सही, यानी कि उपरोक्त सभी। यानी कि भारत में जनजाति और जाति के बीच सांस्कृतिक आदान प्रदान देखिए होता है भोजन की आदतों का एकीकरण से, धर्म परिवर्तन से, भाषाई आदान प्रदान से, इसलिए हम लोग का डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है हम लोग का छियासठ नंबर में, झारखंड की जनजातियों के प्रमुख सामाजिक समस्या में क्या शामिल है? शिक्षा की कमी, स्वास्थ्य सेवाओं की कमी, जातिगत भेदभाव या फिर डी सभी। तो देखिए झारखंड की जनजातियों की सामाजिक समस्याओं की बात करते हैं तो देखिए और झारखंड के जनजातियों में शिक्षा की कमी है, इसीलिए वो लोग पिछड़े हुए हैं, ठीक है। वही पिछड़ों को आगे करने के लिए भारत सरकार और राज्य सरकार के द्वारा आरक्षण दिया जाता है, रिजर्वेशन दिया जाता है, ठीक है। स्वास्थ्य सेवाओं की कमी है होता है, आप लोग जाइएगा और जनजाति क्षेत्र में तो देखिएगा वहाँ पे ना तो सही से स्कूल मिलेगा, ना वहाँ पे सड़क की व्यवस्था मिलेगा, ना पानी की सुविधा मिलेगा, ना जल की सुविधा मिलेगा, ना सड़क मिलेगा, ना स्कूल, ना कॉलेज, हॉस्पिटल कुछ भी नहीं मिलेगा। तो बताइए जनजाति का विकास कैसे होगा? इसके लिए सरकार को पहल करना चाहिए। आज आप लोग जाइएगा संताल परगना चल जाइए, चाहे इधर आप लोग लातेहार चल जाइए, गुमला चल जाइए, सिमडेगा चल जाइए, आज भी देखिएगा ना लगेगा कि आप लोग तीस चालीस साल पहले आप लोग जीवन यापन कर रहे हैं, उस तरह से वहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा। भारत आज़ाद हुए लगभग सतहत्तर अठहत्तर साल हो गया, लेकिन आज भी जनजातीय का समस्या है वही बरकरार है। ये सब कैसे हुआ? तो ये शिक्षा की कमी के कारण। शिक्षा सही तरह से नहीं मिलेगा तो उसका बहुत बड़ा इफेक्ट करेगा, बहुत ही उसका शोषण होगा। इसीलिए कहा जाता है ना, तीन टाइम का रोटी में एक टाइम का रोटी कम खाइए, लेकिन अपने बाल बच्चों को ज़रूर पढ़ाइए। ठीक है, तो हम लोग का इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग बढ़ते हैं। देखिए और सड़सठ नंबर में सिक्सटी सेवन नंबर प्रश्न देखिए आप लोग दिया हुआ है, झारखंड की जनजातियों की प्रमुख आर्थिक समस्याओं में क्या है? भूमि की कमी, गरीबी, रोजगार के अवसरों की कमी, उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, यानी कि उपरोक्त सभी। क्योंकि झारखंड की जनजातियों की आर्थिक समस्या में देखिए किसी के पास भूमि ही नहीं है, सिर्फ घर है वो भी टूटे फूटा है। अभी कुछ देर पहले ही आप लोग एग्जाम्पल दिए थे बरहेट में, जो कि मुख्यमंत्री का ही निर्वाचन क्षेत्र पड़ता है, विधानसभा क्षेत्र पड़ता है, वहीं से वो जीते हैं। वहाँ पे एक भूख से तड़पती तड़पती हुई महिला की मौत हो जाती है। तो बताइए आज देश की स्थिति क्या है, आज झारखंड की स्थिति क्या है। गरीबी, गरीबी के कारण भी आर्थिक समस्या उत्पन्न होती है। गरीबी रहेगा तो उसका पैसा कौड़ी कहाँ से आएगा, वो कुछ कर ही नहीं पाएगा। ये सब गरीबी कहाँ से आता है? शिक्षा की कमी के कारण, ठीक है, रोजगार के अवसरों की कमी के कारण। गांव देहात में जाइए रोजगार कहाँ नहीं मिल पाता है, आदमी जंगल से लकड़ी लाके और जंगल का फल वगैरह खा के जीवन यापन करते हैं। आप लोग जाइएगा ना और जनजातीय क्षेत्र में एकदम आप लोग को देख कर रोना आ जाएगा कि भारत क्या है। विकास मतलब क्या होता है? एक गरीब से गरीब तबके का चूल्हा तक विकास होना, वो विकास होता है। ये नहीं कि पाँच परसेंट लोगों का विकास हो जाएगा, वो विकास है, वो विकास नहीं है। ठीक है, चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग बढ़ते हैं। अड़सठ नंबर में, सिक्सटी एट में देखिए, झारखंड की जनजातियों की प्रमुख राजनीतिक समस्या में क्या शामिल है। अब देखिए झारखंड के जनजातियों की राजनीतिक समस्या क्या है उसके बारे में देखिए। राजनीतिक प्रतिनिधित्व की कमी, अधिकारों खनन, भ्रष्टाचार, उपरोक्त सभी। तो देखिए झारखंड की जनजातियों की राजनीतिक समस्या देखिए, राजनीतिक प्रतिनिधित्व की कमी, राजनीति को लोग इंटरेस्ट नहीं लेना चाहते। क्यों नहीं लेना चाहते? वही एजुकेशन की कमी के कारण, एजुकेशन सही से नहीं मिल पाता है। तो बोले तो एजुकेशन अगर सही से मिलेगा तो आदमी हर चीज़ में डेवलपमेंट करेगा, लेकिन आदमी को पीछे रखने के लिए ही और उन लोगों को शिक्षा नहीं दिया जाता है।
ये सब नेता लोगों के कारण ही होता है। अगर नेता लोग अच्छे तरीके से शिक्षा दे देंगे आदिवासियों को और दलितों को, पिछड़ों को, तो वो लोग आवाज़ करने लगेंगे, सवाल करने लगेंगे। इसीलिए सवाल पैदा ही ना हो, इसलिए अच्छे तरीके से देखिएगा कि स्कूल कॉलेज नहीं खोला जाता है, हॉस्पिटल नहीं खोला जाता है, आदमी भूख से तड़पते ही मर जाता है। ये कारण है। अधिकारों का हनन होता है, उनका जो मूलभूत अधिकार होता है वो भी अधिकार छीना जाता है। ये सब भ्रष्टाचार आप लोगों को बहुत देखने को मिलेगा। उसको जो सरकार के द्वारा लाभ दिया जाना चाहिए वो भी लाभ नहीं दिया जाता है। सरकार की तरफ से लाभ तो बहुत से सारा आदिवासियों को मुहैया कराया जाता है, लेकिन वो अंतिम छोर तक नहीं पहुंच पाती। बीच के जो बिचौलिया होते हैं, दलाल होते हैं, उन लोग ही खा जाते हैं। इसीलिए और झारखंड की जनजातियों का ये और राजनीतिक कुछ समस्या था जो कि आप लोगों को बताएं, है ना। और हम लोग का इस प्रश्न का डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का देखिए उनहत्तर नंबर में, जनजाति कल्याण की विचारधाराओं में आधुनिकता का सशक्तिकरण किसका पक्षधर है? पारंपरिक संरचनाओं का संरक्षण, जनजातियों का शहरीकरण, सांस्कृतिक एकीकरण, आर्थिक स्वतंत्रता। इसका राइट आंसर हो जाएगा आर्थिक स्वतंत्रता, ठीक है। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जनजाति कल्याण के विचारधाराओं में आधुनिकता का सशक्तिकरण, ये उनका जब आर्थिक स्वतंत्रता रहेगा, है ना, वो वो भी अच्छे तरीके से पैसा कमा पाएंगे, पैसा कमा पाएंगे तो अच्छे तरीके से शिक्षा अपने बाल बच्चों को देंगे, है ना, अच्छे स्कूल कॉलेज में अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, अच्छे उनमें व्यवहार विद्वान हो जाएगा, यानी उत्पन्न होने लगेगा। ये सब कैसे आर्थिक स्वतंत्रता के माध्यम से ही होगा, ठीक है। इसीलिए डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है सत्तर नंबर में देखिए, भारत संविधान में जनजातियों की सुरक्षा के लिए कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद छियालीस, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर या फिर अनुच्छेद चौबीस। इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद फोर्टी सिक्स, यानी कि छियालीस बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बी नंबर ऑप्शन सत्तर का बिल्कुल राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है देखिए इकहत्तर नंबर में, भारत में अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण की व्यवस्था की किसके तहत की गई है? बताइए। भारत में अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण की व्यवस्था किसके तहत की गई है? अनुसूचित जाति जनजाति आदेश के तहत, या फिर पिछड़ा आयोग के तहत, या फिर मौलिक अधिकार के तहत, या फिर नागरिकता अधिनियम के कारण। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, यानी कि अनुसूचित जाति और जनजाति और आदेश के तहत, ठीक है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए बहत्तर नंबर में, निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन झारखंड में हुआ है? बिरसा आंदोलन, चिपको आंदोलन, नर्मदा बचाओ आंदोलन, ताना भगत आंदोलन।
तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए बिरसा भगत आंदोलन होगा और टाना भगत आंदोलन होगा, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया, थोड़ा मिस्टेक हो गया टाइपिंग करने में। तो देखिए झारखंड में बिरसा मुंडा आंदोलन हुआ है, ताना भगत आंदोलन हुआ है, ठीक है, जो कि टाना भगत आंदोलन 1914 ईस्वी में शुरू हुआ था, ठीक है, और इसका नेतृत्वकर्ता जतरा भगत था। और बिरसा आंदोलन की बात करते हैं, ये अठारह सौ पंचानवे में शुरू हुआ था और इसका नेतृत्वकर्ता बिरसा मुंडा था, जिसको अभी भारत के साथ साथ आसपास के बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, बिहार, मध्य प्रदेश के लोग भगवान के रूप में इनको जानते हैं। और बिरसा मुंडा के जन्म दिवस के अवसर पे ही और झारखंड राज्य अलग हुआ था 15 नवंबर 2000 को। चलिए नेक्स्ट है, देखिए ताना भगत आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? जैसे कि आप सभी को बताएं, ताना भगत आंदोलन का नेतृत्वकर्ता कौन था, इसका नेता कौन था? तो जतरा भगत था, ठीक है। देखिए तो हम लोग क्वेश्चन क्या है, टाना भगत आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? ब्रिटिश शासन के खिलाफ विरोध करना, धार्मिक सुधार, या फिर सामाजिक सुधार, या फिर भूमि सुधार। तो देखिए ताना भगत आंदोलन का मुख्य उद्देश्य ही था क्या? ब्रिटिश शासन के खिलाफ विद्रोह करना, विरोध करना। चलिए नेक्स्ट है, देखिए दिया हुआ है बिरसा आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? भूमि अधिकारों की रक्षा करना, धार्मिक स्वतंत्रता, शिक्षा का अधिकार, जल संरक्षण। इसका राइट आंसर हो जाएगा भूमि अधिकारों की रक्षा करना। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है पचहत्तर नंबर में, झारखंड आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? झारखंड के एक स्वतंत्र राज्य का दर्जा दिलाना, भूमि सुधार, या फिर सांस्कृतिक संरक्षण, या फिर सामाजिक सुधार। तो झारखंड आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था झारखंड को एक स्वतंत्र राज्य का दर्जा दिलाना। झारखंड और बहुत ही दिनों से यहाँ के लोग संघर्ष कर रहे थे अलग के लिए, लेकिन बहुत ही संघर्ष के बाद बहुत ही यहाँ के और लोगों का बलिदान दिया गया, तब जाके झारखंड अलग हुआ पंद्रह नवंबर दो हज़ार दो हज़ार को। ऐसे ही नहीं एक दिन में ये झारखंड नहीं मिला है। यहाँ के लिए किसी का माँ का माँ विधवा हो गई है, किसी का बच्चा मर गया है, किसी का घर परिवार बिखर गया है, तब जाके झारखंड अलग हुआ है। ऐसे ही झारखंड नहीं मिला है। झारखंड कोई भीख में नहीं मिला है, बल्कि यहाँ के और लोगों ने आंदोलन किया, कई मेहनत किया, सरकार के खिलाफ उलगुलान किया, विद्रोह किया अपने हक अधिकार के लिए, तब जाके ये मिला। ठीक है, अगर आप अपना अधिकार को प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको आवाज़ उठाना ही होगा, आपको आगे बढ़ना ही होगा। ऐसे नहीं बोलेगा फल्ला कर देगा, ढकना कर देगा, कोई नहीं कर देगा। आपका दुख तकलीफ है, आपको ज़रूरत है तो आपको आवाज़ उठाना ही होगा। आवाज़ नहीं उठाएगा तब तक अगला आदमी कैसे पता चलेगा आपको क्या कमी है नहीं है। इसलिए आवाज़ भरपूर उठाना है और ये एक शिक्षित व्यक्ति के ही पहचान है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है हम लोग का छिहत्तर नंबर में, जनजातीय आंदोलन के संदर्भ में बिरसा मुंडा का नाम किससे जुड़ा हुआ था? ब्रिटिश शासन के विद्रोह के खिलाफ, शिक्षा के प्रसार, धार्मिक सुधार, सांस्कृतिक एकीकरण। इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रिटिश शासन के खिलाफ विद्रोह। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए आप लोगों को दिया हुआ है D number option, D number बोल रहे हैं सतहत्तर नंबर प्रश्न में <clears throat> ताना भगत आंदोलन किस जनजाति से संबंधित था? भील, संताल, उरांव, नागा। तो ये जो था ताना भगत आंदोलन आप सभी को बताया 1914 ईस्वी में शुरू हुआ था और ये एक धार्मिक आंदोलन था, ठीक है। और देखिए, और ये राष्ट्रीय लेवल का आंदोलन था और इसका जो आंदोलन की जनजाति संबंधित है उरांव जनजाति से संबंधित है, इसीलिए सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और झारखंड का सबसे शिक्षित जनजाति भी उरांव जनजाति ही है। आप लोग देखिएगा उरांव जनजाति हर फील्ड में आप लोग को मिलेगा, डीएसपी, एसपी, पॉलिटिक्स, यानी हर तरीके से उन लोग शिक्षा को समझा तब जाके ये महारत हासिल किए, हर फील्ड में आप लोग देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अगर आप लोग को आगे बढ़ना है तो आप लोग शिक्षा को महत्व देना होगा, शिक्षा की इम्पोर्टेंट देना होगा, तब जाके आप लोग अपने साथ साथ देश का तरक्की कीजिएगा, अदरवाइज कुछ नहीं होने वाला है। देखिए अठहत्तर में है, भारत में जनजातियों के विकास के लिए प्रमुख सरकारी योजना कौन सी? जनजातीय उप योजना, शिक्षा के अधिकार अधिनियम, मनरेगा, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। इसका राइट आंसर हो जाएगा जनजाति उपयोजना, यानी कि ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। चलिए नेक्स्ट है आप लोग का दिया हुआ है उनासी नंबर में, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जनजातियों के लिए विशेष न्यायालय के प्रावधान है? अनुच्छेद 244, अनुच्छेद 123, अनुच्छेद 12, अनुच्छेद 25। इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 244। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जिंदगी एक मिनट में नहीं बदलती, जिंदगी एक मिनट में नहीं बदलती, पर एक मिनट में लिया गया फैसला जिंदगी बदल देता है। सही बात है दोस्तों, सफलता एक दिन में नहीं मिलता है, लेकिन आ, सही स्ट्रेटजी से अगर काम करेंगे तो सफलता एक दिन जरूर मिलता है, ठीक है। तो देखिए जिंदगी, सही बात है, जिंदगी एक मिनट में नहीं बदलता है। आप सोचिएगा कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बन गया, हम भी बन जाएंगे, तो आप ये नहीं देखिए कि वो प्रधानमंत्री बन गए, आप ये क्यों नहीं देखते हैं कि उन्होंने कितना संघर्ष किया, पूरे जीवन लगा दिया, तब जाके आज भारत के प्रधानमंत्री बने हैं। तो इसी प्रकार कहा जाता है ज़िंदगी एक मिनट में नहीं बदलता, लेकिन एक मिनट में जो सही निर्णय लिया जाएगा, सही फैसला लिया जाएगा, वही आपको ज़िंदगी बदल देगा। इसलिए हमेशा ज़िंदगी में सही फैसला का चुनाव कीजिएगा, कभी गलत का पक्षधर नहीं रहिएगा, ठीक है। क्योंकि एक रोटी, एक टाइम का रोटी कम ही खाइएगा, लेकिन कभी भी गलत काम नहीं कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं।
हम लोग अब देखेंगे IT number प्रश्न में, देखिए ताना भगत आंदोलन का संबंध किस प्रकार के सुधार से था? तो ये सामाजिक धार्मिक सुधार या फिर आर्थिक सुधार, राजनीतिक सुधार, शैक्षिक सुधार। तो ये आप लोग का सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन था। और जो ये टाना भगत आंदोलन है ये आप लोग को बता देना चाह रहे हैं, ये गुमला जिला से शुरू हुआ था, ठीक है। और ये जो जतरा भगत आप लोग को बताए थे, जतरा भगत गुमला जिला के ही और रहने वाले थे, ठीक है। और इन्होंने गांधी जी को चार सौ रुपया भेंट किए थे, जो कि रामगढ़ में, ठीक है, रामगढ़ में एक आप लोग बता देना चाह रहे हैं उन्नीस सौ चालीस ईस्वी में एक अधिवेशन हुआ था, कांग्रेस अधिवेशन, वहाँ पे आए थे। वहाँ पे इन्होंने ताना भगत आंदोलन के द्वारा जो आंदोलनकारी थे, ठीक है, वो लोग चार सौ रुपया और दिए थे, किसको? महात्मा गांधी जी को। चलिए नेक्स्ट है, बिरसा मुंडा का जन्म किस राज्य में हुआ था? बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, बंगाल। तो बिरसा मुंडा जी के जन्म की बात करते हैं तो ये झारखंड में हुआ था, ठीक है। कब हुआ था? तो पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी को हुआ था, अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी को हुआ था। चलिए नेक्स्ट है, झारखंड आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? बिरसा मुंडा, जयपाल सिंह मुंडा, महात्मा गांधी, नरेंद्र मोदी। तो झारखंड आंदोलन के प्रमुख नेता ये आप लोग का जयपाल सिंह मुंडा जी थे। नेक्स्ट है देखिए, झारखंड राज्य का गठन कब हुआ? अभी कुछ देर ही पहले बताइए, अभी कुछ देर पहले बताए थे ना आप लोग को। आप लोग ध्यान से आप लोग देखते होंगे तो आप लोग इसका सही टिक लगाइएगा। आप लोग फटाक से बोलिए, झारखंड आंदोलन, सॉरी झारखंड आंदोलन बोल रहे हैं, झारखंड अलग कब हुआ था? उन्नीस सौ छप्पन, दो हज़ार, उन्नीस सौ पचासी या फिर उन्नीस सौ नब्बे। इसका राइट आंसर हो जाएगा दो हज़ार को, पंद्रह नवंबर दो हज़ार को झारखंड अलग हुआ था। चलिए नेक्स्ट है चौरासी नंबर में, चौरासी नंबर में देखिए आप लोगों को दिया हुआ है क्या, भारत में जनजातीय कल्याण के लिए कौन सी प्रमुख समिति गठन हुआ था? हंटर समिति, वरियर एल्विन समिति, मंडल आयोग, काका कालेलकर आयोग। इसका राइट आंसर हो जाएगा वरियर एल्विन समिति, यानी कि बी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का पचासी नंबर में, झारखंड में जनजातियों की आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए कौन सा प्रमुख कार्यक्रम है? झारखंड में जनजातियों की आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए कौन सी प्रमुख कार्यक्रम है? मनरेगा, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, जनजाति उपयोजना, शिक्षा के अधिकार अधिनियम। इसका राइट आंसर हो जाएगा जनजाति उपयोजना, यानी कि सी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, छियासी नंबर में, भारत में जनजातीय समुदायों के लिए किस अनुच्छेद के तहत सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए विशेष प्रावधान किया गया है? अनुच्छेद पंद्रह चार, अनुच्छेद पच्चीस, अनुच्छेद उन चौदह, अनुच्छेद उन्नीस। इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद पंद्रह फोर। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट है सतासी नंबर में देखिए आप लोगों को दिया हुआ है, जनजातीय आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? सामाजिक न्याय और अधिकारों की रक्षा, धार्मिक सुधार, व्यापार का विस्तार या फिर सांस्कृतिक एकीकरण। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, यानी कि सामाजिक न्याय और अधिकारों की रक्षा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है देखिए आप लोग अट्ठासी नंबर में दिया हुआ है, झारखंड में जनजातियों के राजनीतिक संघर्ष का प्रमुख कारण क्या है? भूमि अधिकार, शिक्षा का अभाव, स्वास्थ्य सेवाओं की कमी, धार्मिक स्वतंत्रता। इसका राइट आंसर हो जाएगा भूमि अधिकार, यानी कि ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, बिरसा मुंडा का आंदोलन किस प्रकार के सुधार से जुड़ा था? भूमि सुधार, धार्मिक सुधार, सामाजिक सुधार, शैक्षिक सुधार। इसका राइट आंसर हो जाएगा भूमि सुधार, यानी कि ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए नब्बे नंबर में, भारत में जनजातियों के विकास में उनका महत्वपूर्ण स्थान क्यों है? सांस्कृतिक विविधता का संरक्षण के लिए, प्राकृतिक संसाधनों की रक्षा के लिए, पर्यावरण संरक्षण के लिए या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए भारत में जनजातियों के विकास के लिए आ, बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि सांस्कृतिक विविधता के संरक्षण के लिए आदिवासियों का विकास होना बहुत ही जरूरी है। प्राकृतिक संसाधनों को बचाए रखना है तो आदिवासियों को विकास करना ही होगा, पर्यावरण को अगर बचाना है तो आदिवासियों को विकास करना ही होगा, इसके बिना कभी कल्पना भी नहीं किया जा सकता है। इसीलिए हम लोग का डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए इक्यानवे नंबर में देखिए आप लोग दिया हुआ है, समाजशास्त्र का आविर्भाव किस समय हुआ था? सत्रहवीं सदी में, अठारहवीं सदी में, उन्नीसवीं सदी में या फिर बीसवीं सदी में? इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीसवीं सदी में। C number option is the right answer. Next देखिए, समाजशास्त्र का जनक किसे माना जाता है? अगस्ट कॉम्ट को, कार्ल मार्क्स को, मैक्स वेबर को या फिर इमाइल दुर्खीम को? इसका राइट आंसर हो जाएगा अगस्ट कॉम्ट को। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है, समाजशास्त्र का अन्य शिक्षा शाखाओं से क्या संबंध है? यह अन्य सामाजिक विज्ञानों से अलग है, या अन्य सामाजिक विज्ञानों के साथ घनिष्ठ रूप से संबंधित है, या केवल अर्थशास्त्र से संबंधित है? इसका कोई संबंध नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, यानी कि यह अन्य सामाजिक विज्ञानों के साथ घनिष्ठ रूप से संबंधित है। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है आप लोग का चौरानवे नंबर में, समाजशास्त्र और मानव शास्त्र के बीच मुख्य अंतर क्या है? समाजशास्त्र का अध्ययन समकालीन समाज पर केंद्रित होता है, जबकि मानव शास्त्र का अध्ययन प्राचीन समाजों पर होता है। समाजशास्त्र अधिक वैज्ञानिक है, ठीक है। मानव शास्त्र केवल संस्कृतियों का अध्ययन करता है, समाजशास्त्र केवल पश्चिमी और समाज का अध्ययन करता है। या फिर इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, यानी कि समाजशास्त्र का अध्ययन समकालीन समाज पर केंद्रित है, जबकि मानव शास्त्र का अध्ययन प्राचीन समाजों पर होता है। चलिए नेक्स्ट है पंचानवे नंबर। पंचानवे नंबर में देखिए आप लोग दिया हुआ है, विज्ञान और सामाजिक व्यवहार के अध्ययन में प्रमुख समस्याएं क्या होती है? जटिलता और परिवर्तनशीलता, स्थिरता और पूर्वानुमान, मात्रात्मकता या फिर या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जटिलता और परिवर्तनशीलता। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए छियानवे नंबर में, यथार्थता और विश्वसनीयता के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? यथार्थता का मतलब है कि अनुसंधान वास्तविक दुनिया को ठीक से दर्शाता है। विश्वसनीयता का मतलब है कि अनुसंधान परिणाम बार बार सही होते हैं। यथार्थता और विश्वसनीयता समान है। डी में दिया हुआ है केवल ए और बी सही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, केवल ए और बी और दोनों कथन सही है। चलिए नेक्स्ट है हम लोग का, समाजशास्त्र में वैज्ञानिक विधि का मुख्य उद्देश्य क्या है? व्यक्तिपरकता का उन्मूलन, सामाजिक संरचनाओं का अध्ययन, सामाजिक व्यवहार का पूर्वानुमान, सांस्कृतिक मूल्यों का अध्ययन। इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यक्तिपरकता का उन्मूलन। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अंठानवे नंबर, अंठानवे नंबर में दिया हुआ है समाजशास्त्र में सामाजिक अनुसंधान की संरचना क्या होती है? परिकल्पना निर्माण, डेटा संग्रह, डेटा विश्लेषण, निष्कर्ष। बी में दिया हुआ केवल डेटा संग्रह और विश्लेषण। सी में दिया हुआ व्यक्तिगत अनुभवों का विश्लेषण। डी में दिया हुआ केवल सांख्यिकीय विधियाँ। इसका राइट आंसर हो जाएगा परिकल्पना निर्माण, डेटा संग्रह, डेटा विश्लेषण, निष्कर्ष, यानी कि ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आप लोग को दिया हुआ है, सामाजिक अनुसंधान में तथ्य संकलन की प्रमुख विधियाँ क्या है? सर्वेक्षण और साक्षात्कार, प्रयोग, अभिलेख्य अनुसंधान, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, यानी कि उपरोक्त सभी। सामाजिक अनुसंधान में तथ्य संकलन की प्रमुख विधियाँ में देखिए आप लोग सर्वेक्षण और साक्षात्कार हो जाएगा, प्रयोग हो जाएगा, अभिलेख अनुसंधान होगा, है ना। इसलिए हम लोग का डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग बढ़ते हैं हंड्रेड नंबर में। हंड्रेड नंबर में देखिए आप लोग को दिया हुआ है क्या, यथार्थता और विश्वसनीयता के बीच क्या संबंध है? यथार्थता का संबंध परिणामों की सटीकता से है, जबकि विश्वसनीयता का संबंध परिणामों की स्थिरता से है।
दोनों का अर्थ एक ही है। यथार्थता केवल आंकड़ों से संबंधित है, विश्वसनीयता केवल गुणात्मक अनुसंधान में मायने रखती है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न जाने से पहले देखिए आप लोग के लिए और एक क्वार्ट से लेके आए हैं, ठीक है। देखिए, काम ऐसा करो कि एक पहचान बन जाए, काम ऐसा करो कि एक पहचान बन जाए, हर कदम ऐसा चलो कि निशान बन जाए। यहाँ ज़िंदगी तो हर कोई काट लेता है, ज़िंदगी जियो इस कदर की मिसाल बन जाए, मिसाल बन जाए। तो उसके लिए आप लोग को क्या करना होगा, संघर्ष करना होगा। अगर आम ज़िंदगी जीना है, घर में रहना है, तो आप लोग आराम से आठ घंटा दस घंटा सोइए। अगर आप लोग को ज़िंदगी में कुछ करना है, है ना, रोल मॉडल बनना है समाज का, तो आप लोग को मेहनत करना होगा, संघर्ष करना होगा, तब जाके कोई अपना बाल बच्चा को बताएगा कि बनना है तो उसके तरह बनो, ठीक है। आप लोग को समझ में आया? तो चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को बढ़ते हैं। देखिए 101 में दिया हुआ है आप लोग का, क्या दिया हुआ है, तो देखिए, हाँ देखिए, सामाजिक अनुसंधान में अभिवृत्ति मापन की प्रमुख तकनीक क्या है? साक्षात्कार, प्रश्नावली, सर्वेक्षण, स्केलिंग विधियाँ। इसका राइट आंसर हो जाएगा स्केलिंग विधि, यानी कि डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है 102 नंबर में, वैज्ञानिक विधि की विशेषताओं में क्या शामिल है? वस्तुनिष्ठता, प्रामाणिकता, व्यवस्थित, व्यवस्थित अवलोकन या फिर उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है 103 नंबर में, समाजशास्त्र में तथ्य संकलन की विधियों में किसे प्रमुख माना जाता है? प्रत्यक्ष अवलोकन, साक्षात्कार, प्रयोग, सर्वेक्षण। इसका राइट आंसर हो जाएगा सर्वेक्षण, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए आप लोग को दिया हुआ है चार में, तथ्य विश्लेषण की विधियों में कौन सी विधि शामिल नहीं होती? गुणात्मक विश्लेषण, मात्रात्मक विश्लेषण, सांख्यिकीय विश्लेषण, व्यक्तिगत अनुमान। इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यक्तिगत अनुमान, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, अभिवृत्ति मापन में लिकर्ट स्केल का उपयोग किसके लिए किया जाता है? व्यक्तिगत दृष्टिकोण का मापन के लिए, सांस्कृतिक मान्यताओं का मापन के लिए, आर्थिक स्थिति का मापन के लिए, सामाजिक गतिशीलता का मापन के लिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यक्तिगत दृष्टिकोण का मापन के लिए, यानी कि ए नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग को दिया हुआ है, ए एम मैकाइवर की कार्य कारण अवधारणा का प्रमुख उद्देश्य क्या है? समाजशास्त्र में कार्य और कारण के बीच संबंध की पहचान करना, सामाजिक गतिशीलता का अध्ययन करना, सांस्कृतिक परिवर्तन का अध्ययन करना, सामाजिक संरचनाओं का विश्लेषण करना। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? ए नंबर ऑप्शन, ठीक है, यानी कि समाजशास्त्र में कार्य और कारण के बीच संबंध की पहचान करना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, समाजशास्त्र के अन्य शिक्षा शाखाओं से संबंध में सबसे अधिक प्रासंगिक क्या है? इतिहास, अर्थशास्त्र, राजनीति, विज्ञान, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, समाजशास्त्र में स्केलिंग की कौन सी विधि का उपयोग किया जाता है? बोगडस सोशल डिस्टेंस स्केल और थर्स्टोन स्केल, गटमैन स्केल या फिर उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट देखिए, सामाजिक अनुसंधान में त्रिकोणीकरण का क्या अर्थ है? एक ही समस्या का अध्ययन अलग अलग दृष्टिकोण से करना, यानी कि भिन्न भिन्न दृष्टिकोणों से करना, या फिर तीन अलग अलग नमूनों का प्रयोग करना, या फिर तीन का परिकल्पनाओं का परीक्षण करना, या फिर केवल गुणात्मक अनुसंधान का उपयोग करना। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, यानी कि एक ही समस्या का अध्ययन अलग अलग दृष्टिकोण से करना, ठीक है, इसीलिए ए नंबर ऑप्शन हम लोग का बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट है देखिए 110 नंबर में, वैज्ञानिक विधि का प्रमुख लाभ क्या है? बताइए, वैज्ञानिक विधि का प्रमुख लाभ क्या है? निष्कर्षों की विश्वसनीयता, परिणामों की सटीकता, अन्वेषण की वस्तुनिष्ठता, उपरोक्त सभी। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, यानी कि उपरोक्त सभी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आप लोग को दिया हुआ है 111 नंबर में, समाजशास्त्र में फैक्ट किसे कहा जाता है? व्यक्तिगत मान्यता को, सांस्कृतिक परंपरा को, अनुभवजन्य सत्य को और धार्मिक विश्वास को। इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुभवजन्य सत्य को, यानी कि सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए 112 नंबर में, 112 नंबर में देख ये आप लोग को दिया हुआ है, सामाजिक अनुसंधान में कार्य कारण संबंध की पहचान किसके माध्यम से की जाती है? अनुभवजन्य डेटा का विश्लेषण के माध्यम से, केवल गुणात्मक डेटा का उपयोग के माध्यम से, सांस्कृतिक मान्यताओं का अध्ययन के माध्यम से, या फिर व्यक्तिगत अनुभव के विश्लेषण के माध्यम से। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, यानी कि अनुभवजन्य डेटा के विश्लेषण के माध्यम से। नेक्स्ट देखिए, वैज्ञानिक विधि की प्रमुख विशेषता क्या है? व्यवस्थितता और वस्तुनिष्ठता, अनियमितता, अन्वेषण की स्वतंत्रता, केवल गुणात्मक विश्लेषण। इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यवस्थितता और वस्तुनिष्ठता। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए बार 114 नंबर में, समाजशास्त्र में परिकल्पना क्या होती है? अनुमानित संबंध, अवास्तविक डेटा, सांस्कृतिक परंपरा या फिर व्यक्तिगत विश्वास। इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुमानित संबंध। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है, सामाजिक अनुसंधान में कौन सी विधि सबसे अधिक प्रचलित है? सर्वेक्षण विधि, प्रयोगात्मक विधि, साक्षात्कार विधि, केस स्टडी विधि। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर यानी कि सर्वेक्षण विधि। नेक्स्ट चलिए 116 नंबर में दिया हुआ है, तथ्य संकलन के लिए प्रत्यक्ष अवलोकन यानी कि डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन किस प्रकार की विधि है? गुणात्मक विधि, मात्रात्मक विधि, अनुभवजन्य विधि, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा गुणात्मक विधि। नेक्स्ट है 117 नंबर में, समाजशास्त्र में स्केलिंग का प्रमुख उद्देश्य क्या है? विभिन्न दृष्टिकोणों का मापन, सांस्कृतिक परिवर्तन का अध्ययन, सामाजिक संरचना का विश्लेषण, वैज्ञानिक विधियों का विकास। इसका राइट आंसर हो जाएगा विभिन्न दृष्टिकोणों का मापन। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट देखिए 118 नंबर में, एम ए ए एम मैकाइवर की कार्यकरण अवधारणा में कारण का क्या अर्थ है? सामाजिक घटना का मूल कारण, परिणाम का विश्लेषण, सांस्कृतिक प्रभाव, सामाजिक संरचना का अध्ययन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन यानी कि सामाजिक घटना का मूल कारण। चलिए नेक्स्ट है, वैज्ञानिक विधि के अंतर्गत परीक्षण किसके लिए उपयोगी है? सामाजिक व्यवहार के कारणों का पता लगाने के लिए, सांस्कृतिक परिवर्तन का विश्लेषण करने के लिए, या फिर सामाजिक संरचना का अध्ययन करने के लिए, या फिर सामाजिक गतिशीलता का मूल्यांकन के लिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा सामाजिक व्यवहार के कारणों को पता लगाने के लिए। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग को दिया हुआ है, एवं आज की लास्ट प्रश्न, ठीक है, आज सीरीज आज के क्लास के लास्ट क्वेश्चन देखिए, समाजशास्त्र में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का क्या महत्व है? यह सामाजिक घटनाओं का निष्पक्ष अध्ययन सुनिश्चित करता है, यह केवल सांस्कृतिक मूल्यों का अध्ययन करता है, यह केवल व्यक्तिगत मान्यताओं का विश्लेषण करता है, यह केवल गुणात्मक डेटा का उपयोग करता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन यानी कि यह सामाजिक घटनाओं का निष्पक्ष अध्ययन सुनिश्चित करता। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आज की हम लोग का मैराथन क्लास यहीं पे समाप्त होती है। उम्मीद करते हैं आप सभी को ये मैराथन क्लास बहुत ही हेल्पफुल हुआ होगा। हेल्पफुल हुआ होगा तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जितने भी तैयारी करने वाले कैंडिडेट होंगे सभी के पास वीडियो पहुंच सके और सभी लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। ठीक है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगा आप लोग एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, ताकि आप लोग मोटिवेट आप लोग कमेंट के माध्यम से हो सके और आप लोग के लिए और बेटर से बेटर कंटेंट ला सके, ताकि आप लोग का जो आठ सितंबर से एग्जामिनेशन होने वाला है उसमें आप लोग का हेल्प कर सके। ठीक है, और अभी तक आप लोग Johar Exam सब्सक्राइब नहीं किए होंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी इसी प्रकार का आप लोग वीडियो अपलोड होगा तो आप लोग सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जोहार।